दोस्तों, स्वागत है आप सभी का आपके अपने YouTube channel science bunkers पर। दोस्तों, cell biology की ये थर्ड क्लास होने वाली है और हम प्रीवियस वीडियोस में पढ़ चुके हैं प्रोकैरियोटिक सेल, यूकैरियोटिक सेल, उनके types, shape, size, discoveries, invention, ये सब हम पढ़ चुके हैं। ठीक है, आज जो हम डिस्कस करने वाले हैं दोस्तों वो है cell membrane, its structure and function. दोस्तों, बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है क्योंकि एवरी ईयर जो भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स होते हैं टीचिंग से रिलेटेड, उनमें इस टॉपिक से क्वेश्चंस आते ही आते हैं। तो ध्यान से ये वीडियो देखिए आप लास्ट तक। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। प्लाज्मा मेम्ब्रेन, दोस्तों इसी को हम सेल मेम्ब्रेन के नाम से भी जानते हैं। आप प्लाज्मा मेम्ब्रेन बोलिए या सेल मेम्ब्रेन बोलिए, एक ही बात है। दोस्तों ये जो मेम्ब्रेन होती है ये आउटर मोस्ट लेयर होती है हमारी एनिमल सेल में, यानी कि हम अगर ह्यूमंस की बात करें तो ह्यूमंस की जो सेल है उसमें सबसे आउटर मोस्ट लेयर जो मिलेगी आपको वो प्लाज्मा मेम्ब्रेन मिलेगी, क्योंकि सेल वॉल वहाँ एब्सेंट होती है, राइट। कैसी मेम्ब्रेन होती है ये दोस्तों? एक्सट्रीमली डेलिकेट होती है, थिन होती है, इलास्टिक होती है, साथ में लिविंग है, ठीक है, और सेमी परमेबल इन नेचर होती है। दोस्तों यहाँ दो वर्ड्स यूज होते हैं, एक तो सेमी परमेबल, दूसरा वर्ड है सेलेक्टिवली परमेबल। आपने ये भी ज़रूर सुना होगा। थोड़ा सा ही डिफरेंस है, क्या डिफरेंस है वो जान लेते हैं। दोस्तों सेलेक्टिवली परमेबल टर्म हम तब यूज़ करते हैं जब सेल लिविंग का पार्ट होती है, यानी नाम से पता लग रहा है सेलेक्टिव है नेचर में। कैसी है? सेलेक्टिव है। सेलेक्टिव का मतलब क्या कि जिस मटेरियल की, जिस सब्सटेंस की रिक्वायरमेंट सेल को होगी वही अंदर आ पाएगा, समझ गए ना आप, या जिसको सेल को बाहर निकालना है वही बाहर जा पाएगा। सेलेक्टिव है, वहाँ मटेरियल की नेचर, मटेरियल के शेप और साइज से लेना देना नहीं है, और ना ही पोर साइज से कोई लेना देना है। तब कि जब हम सेमी परमेबल की बात करते हैं तो सेमी का मतलब सीधे सीधे पोर से रिलेटेड होता है। प्लाज्मा मेम्ब्रेन का अगर पोर साइज कम है और उससे भी छोटा कोई पार्टिकल है तो वो अंदर आएगा, और अगर उससे बड़ा कोई लार्जर पार्टिकल है तो वो अंदर नहीं आएगा। लेकिन ये केस सेलेक्टिवली परमेबल के अंदर नहीं है दोस्तों। सेलेक्टिवली परमेबल में अगर बड़ा भी है सब्सटेंस, उसका साइज़ बड़ा भी है, तो वो पर्टिकुलर कैरियर प्रोटीन्स के थ्रू अंदर आ जाते हैं। बस शर्त है कि उसकी रिक्वायरमेंट सेल को होनी चाहिए। लेकिन सेमी मेम्ब्रेन परमेबल का मतलब है कि यहाँ एक पर्टिकुलर साइज़ के ही जो सब्सटेंस है या पार्टिकल्स हैं वो अंदर आ पाएंगे। सेमी परमेबल कब बोली जाती है दोस्तों ये? जब ये डेड हो जाती है, ठीक है, यानी कि जब हम मेम्ब्रेन को बाहर निकाल लेते हैं लिविंग पार्ट से, तब उसको सेमी परमेबल बोल सकते हैं। खैर आगे बात करें इसकी थिकनेस दोस्तों 75 से 110 आर्मस्ट्रॉन्ग्स तक की हो सकती है। 1 angstrom is equals to ten to the power minus ten metre, ठीक है, ये कन्वर्जन ध्यान रखिएगा, आपको केमिस्ट्री में भी काम आएगा और यहाँ भी काम आने वाला है।
एक जो सबसे इंपॉर्टेंट प्रॉपर्टी इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन की है दोस्तों वो ये है कि ये लिपिड बाई लेयर की बनी होती है। दो लेयर यहाँ लिपिड्स की प्रेजेंट होती हैं और प्लस प्रोटीन होते हैं। लिपिड्स की जगह आप फॉस्फोलिपिड्स भी बोल सकते हैं, फॉस्फोलिपिड्स, ठीक है, क्योंकि फास्फोरस बॉन्ड इस पर्टिकुलर लिपिड के साथ में अटैच रहते हैं, इसीलिए हम इसको फॉस्फोलिपिड बोलते हैं। अभी आगे हम स्ट्रक्चर देखेंगे तब और डिटेल में डिस्कस करेंगे इसको दोस्तों। देन ये इलेक्ट्रॉन माइक्रोस्कोप के अंडर ही ऑब्जर्व की जा सक-, सकती है, ठीक है, क्योंकि जो कंपाउंड माइक्रोस्कोप है उनकी मैग्नीफिकेशन पावर इतनी नहीं होती। क्या फंक्शंस होते हैं दोस्तों इसके? ये शेप और साइज़ को मेंटेन करती है सेल के दोस्तों। इसके अलावा जो इंटरनल कंटेंट होता है उसको प्रोटेक्ट करती है। इंटरनल कंटेंट बोले तो जो, जो भी अंदर का सामान है सेल के, ऑर्गेनलीज हैं, साइटोप्लाज्म वगैरह जो भी है, उसको प्रोटेक्ट करने का काम है। और इसके अलावा ये रेगुलेट करती है entry and exit of the substances in and out of the cell, ठीक है। सेल के बाहर और अंदर सब्सटेंसेस की एंट्री को और एग्जिट को देखती है, उसको रेगुलेट करती है। लास्ट में दोस्तों ये होम्योस्टेसिस मेंटेन करती है। होम्योस्टेसिस क्या होता है दोस्तों? देखिए सेल की एक एडेप्टेबिलिटी होती है कि एनवायरनमेंट के हिसाब से वो अपने आप को क्या करती है, एडेप्ट करती है। तो वही प्रॉपर्टी, सेल्फ रेगुलेशन की जो प्रॉपर्टी होती है उसको हम क्या बोलते हैं, होम्योस्टेसिस बोलते हैं दोस्तों। चलिए बात कर लेते हैं कि सेल मेम्ब्रेन के कौन-कौन से मॉडल्स हम पढ़ते हैं। देखिए आज की डेट में जो हम सेल मेम्ब्रेन का मॉडल पढ़ते हैं वो फ्लूइड मोज़ेक मॉडल है, लेकिन पचासों मॉडल सेल मेम्ब्रेन के हैं। इनमें से एक दो मेम जो मॉडल्स हैं वो काफ़ी फेमस हुए, ठीक है। नाइनटीन सेवेंटीज़ तक एक मॉडल जो हम पढ़ते थे वो था आपका सैंडविच मॉडल दोस्तों। कौन सा मॉडल था? सैंडविच मॉडल था, सैंडविच मॉडल। दोस्तों सैंडविच मॉडल जो है ये दो साइंटिस्ट ने दिया जिनका नाम था डैनियल एंड डेविसन। ये दो साइंटिस्ट थे जिन्होंने सैंडविच मॉडल दिया। क्या कहा दोस्तों उन्होंने? यही चीज़ बताई। इन्होंने ही पहली बार बताया कि भाई लिपिड की बाईलेयर है, ठीक है, और उसमें प्रोटीन्स प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। अब इनका मॉडल फेल क्यों हो गया दोस्तों? इस मॉडल को हम ज़्यादा डिटेल में डिस्कस नहीं करेंगे, डिटेल में फ्लूइड मोज़ेक मॉडल को ही डिस्कस करेंगे क्योंकि क्वेश्चंस वहीं से आते हैं, ठीक है। इस मॉडल को देख लेते हैं जस्ट कि क्या बताया इन्होंने। दोस्तों इन्होंने बताया कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है, पहली बात तो वो किसकी बनी हुई है? प्रोटीन्स की और फॉस्फोलिपिड्स की। दूसरी चीज़ दोस्तों इन्होंने ये बताई कि जो फॉस्फोलिपिड है ये इज़ एम्फीपैथिक मॉलिक्यूल। कैसा है? एम्फीपैथिक है। एम्फीपैथिक क्या मतलब होता है इसका सर? इसका मतलब अभी देखते हैं। एम्फीपैथिक का मतलब होता है जो वाटर एक साइड उसकी जो वाटर लविंग हो और दूसरी साइड उसकी रिपेलिंग हो, इसे हम एम्पीपैथिक बोलते हैं। देखिए मैं बता देता हूँ, जैसे ये एक मॉलिक्यूल मान के चलिए आप, ठीक है, ये एक मॉलिक्यूल है दोस्तों। ऊपर वाला जो पार्ट है इसको हम हेड बोलते हैं, ये इस तरीके का मॉलिक्यूल होता है लिपिड का, इसको हम हेड बोलते हैं, ठीक है। और जो नीचे वाला पार्ट है दोस्तों इसको हम टेल बोलते हैं, ये टेल है और ये हेड है। इस हेड के साथ में अटैच रहता है फॉस्फोरस ग्रुप दोस्तों, ठीक है। तो जो टेल होती है ना इसकी दोस्तों, ये होती है हाइड्रोफोबिक, ये हाइड्रोफोबिक होती है दोस्तों, ठीक है। और जो हेड होता है ये हाइड्रोफिलिक होता है, यानी कि वाटर लविंग होता है। फोबिक मतलब वाटर रिपेलिंग और हाइड्रोफिलिक मतलब वाटर लविंग, ठीक है। तो आप देखा आपने कि एक जो इसकी हेड वाला पार्ट है वो हाइड्रोफिलिक है और टेल हाइड्रोफोबिक है। ऐसे मॉलिक्यूल्स को हम एम्पीपैथिक मॉलिक्यूल्स बोलते हैं दोस्तों। दोस्तों इसके अलावा ये भी बताया कि ये सेलेक्टिवली परमेबल मेम्ब्रेन है। कैसी है मेम्ब्रेन? ये सेलेक्टिवली परमेबल मेम्ब्रेन है, ये भी इसी मॉडल से हमें पता लगता है, ठीक है। This is selectively permeable, selectively permeable, ठीक है दोस्तों। तो ये सारी चीज़ें हम इस मॉडल से पता लगी, ठीक है। बाद में हम देखेंगे कि ये सारी चीज़ें आप फ्लूइड मोज़ेक मॉडल में भी पढ़ते हो, ठीक है, वहाँ के लिए भी ये चीज़ें एप्लीकेबल हैं। और बस इसका नाम आपको याद रखना है कि सैंडविच मॉडल जो था प्लाज्मा मेम्ब्रेन का, वो किसने दिया? डैनियल एंड डेविसन ने, ठीक है। कैसे याद रखें, देखो मैकडोनल्ड्स नाम सुना है ना, डोनल्ड्स, डोनल्ड्स है ना, ऐसे आप थोड़ा सा वो बना सकते हैं निमोनिक्स, डोनल्ड्स डोनल्ड्स है ना, मैकडोनल्ड्स का क्या सैंडविच, ठीक है, ऐसे बर्गर सैंडविच, बर्गर टाइप का ही मॉडल था ये दोस्तों, क्योंकि बीच में हमारे ये लिपिड की बाई लेयर हो गई, इन्होंने बताया कि लिपिड की लेयर होती है, बाई लेयर ये हो गई, दो लेयर लिपिड्स की हो गई, फॉस्फोलिपिड की, एक प्रोटीन की हो गई, तो सैंडविच जैसा हो गया। तो सैंडविच कैसा होता है, ऐसा होता है इस तरीके का, है ना, बीच में क्या फिलिंग्स होती हैं, तो ये दोनों क्या हो गई, लिपिड की लेयर हो गई, बीच में क्या हो गया, प्रोटीन हो गए। इसलिए इस मॉडल को दोस्तों क्या बोला गया, सैंडविच मॉडल बोला गया। तो ये चीज़ आपको ध्यान रखनी पड़ेगी। आगे हम बढ़ते, देखिए दोस्तों ये है फ्लूइड मोज़ेक मॉडल, ये बेसिकली हमें पढ़ना है। कब आया ये एग्जिस्टेंस में, नाइनटीन सेवेंटीज़ में दोस्तों ये आया। और इससे पहले हम लोग डेविसन और डैनियल वाला मॉडल यानी सैंडविच मॉडल ही देखते थे। उसके बाद में एक रॉबर्टसन नाम के साइंटिस्ट थे, उन्होंने unit model of the cell membrane भी दिया, ठीक है, आप ध्यान रख लेंगे। बस केवल नाम पूछा जाएगा, लेकिन अगर क्वेश्चन अंदर से आएंगे प्लाज्मा मेम्ब्रेन के तो वो ज़्यादातर आपसे फ्लूइड मोज़ेक मॉडल के बारे में ही पूछा जाते हैं सारे क्वेश्चंस, ठीक है। तो इसी को ध्यान से पढ़ते हैं। देखो पोलर हेड्स आप देख रहे हैं यहाँ पर, ये मैंने बताया आपको ये कैसे होते हैं दोस्तों, हाइड्रोफिलिक होते हैं, ठीक है, ये हाइड्रोफिलिक है, ये मैं आपको बार बार बता रहा हूँ।
क्योंकि जो उसकी पूरी फंक्शनिंग है वो किस पर डिपेंड करती है, इन्हीं पर डिपेंड करती है। एक्चुअल में अभी हम ये भी देखेंगे कि भाई वो वाले मॉडल्स जो थे, प्रीवियस मॉडल्स जो थे, वो क्यों फेल हो गए और इस मॉडल को हम क्यों आज सक्सेसफुल मानते हैं, ठीक है, ये भी जानना ज़रूरी है दोस्तों। ये बीच में आपने देखा कि नॉन पोलर टेल्स हैं, ये कैसी हैं, हाइड्रोफोबिक हैं, ठीक है, ये कैसे हैं, हाइड्रोफोबिक है। तो हाइड्रोफोबिक है अगर, तो इसका मतलब ये हो गया कि ये वाटर को क्या करेंगी, रिपेल करेंगी, ठीक है। अब एक्चुअल में क्या होता है कि प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर फैट सॉल्युबल, वाटर सॉल्युबल दोनों तरह के सब्सटेंसेस एंट्री करते हैं और एग्जिस्ट करते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ पे फैट के लिए तो बीच में ट्रांस लेयर्स होती हैं, फैट तो इजीली एंटर कर जाते हैं, लेकिन प्रॉब्लम आती है वाटर मॉलिक्यूल्स के लिए। तो क्या होता है कि जैसे अगर वाटर मॉलिक्यूल्स हैं तो यहाँ से एंट्री हो जाएगी, ठीक है, ये मान लीजिए इंटरनल पार्ट है और ये आउटर है, तो मान लीजिए वाटर बाहर से अंदर आना चाहता है सेल मेम्ब्रेन के थ्रू, तो क्या होगा कि ये तो फिलिक बॉन्ड है, तो यहाँ तो वाटर अट्रैक्ट होगा, ठीक है, यहाँ तो वाटर आ जाएगा, लेकिन अंदर ये जो पार्ट आप येलो वाला देख रहे हैं, क्योंकि ये वाटर रिपेलिंग है तो ये इसको क्रॉस नहीं कर पाएगा, ठीक है। तो ये जो फंक्शनिंग है इसकी, ठीक है, ये एक्सप्लेन नहीं हो पाई प्रीवियस मॉडल्स में, ठीक है। लेकिन तब कैसा होता है, हम जानते हैं कि जो सेल है उसका साइज़ बढ़ता है घटता है, अगर एंडोऑस्मोसिस एक्सोऑस्मोसिस आप जानते हैं, ठीक है, सेल ड्रिंक भी करती है, सेल ईट भी करती है, ये हम जानते हैं। तो फिर ये कैसे पॉसिबल होगा? इसके अलावा अगर आप ये देखेंगे कि भाई अंदर से अगर बाहर जाना है वाटर मॉलिक्यूल्स को तो भी नहीं जा पाएंगे, क्योंकि ये तो बैरियर हो गया बीच में। तो ये वाली जो फंक्शनिंग है ये कैसे हो रही है, प्रीवियस मॉडल ये एक्सप्लेन नहीं कर पाए, ये एक्सप्लेन किया फ्लूइड मोज़ेक मॉडल ने, इसीलिए हम इसको आज कंसिडर करके चलते हैं। फ्लूइड मोज़ेक मॉडल की जो खास बातें रहीं दोस्तों वो रहीं, इन्होंने बताया कि जो प्लाज्मा मेम्ब्रेन है प्रोटीन और फॉस्फोलिपिड्स की बनी है, जैसा कि डैनियल डेवसन ने बताया था। इसके अलावा ये जो प्रोटीन्स होते हैं ग्लोबुलर होते हैं नेचर में, ये भी बात इन्होंने बताई। साथ में ये बताया इन्होंने कि जो प्रोटीन्स होते हैं ना इसके अंदर, जो प्रोटीन्स हैं दोस्तों वो दो तरह के प्रोटीन्स पाए जाते हैं। फ्लूइड मोज़ेक मॉडल में क्या कहा कि दो तरह के प्रोटीन्स पाए जाते हैं। एक प्रोटीन होते हैं, एक होते हैं proteins are of two types. Protein इन्होंने दो टाइप के बताए, एक है इंट्रिंसिक प्रोटीन्स, इंट्रिंसिक, ठीक है, ये अंदर पाए जाते हैं, ठीक है, और दूसरे हैं एक्सट्रिंसिक, ये वॉल के ऊपर चिपके हुए होते हैं, ठीक है। ये इन्होंने एक खास बात बताई। और इन दोनों ही प्रोटीन्स का बहुत इंपॉर्टेंट रोल होता है ट्रांसफ़र में सब्सटेंसेस के, ये चीज़ इन्होंने यहाँ पर बताई दोस्तों।
साथ ही इन्होंने बताया दोस्तों कि जो प्रोटीन्स हैं, ठीक है, वो पार्शियली भी, जो इंट्रिंसिक प्रोटीन है वो कम्प्लीटली एम्बेडेड भी हो सकते हैं, कम्प्लीटली वो मर्ज्ड हो सकते हैं और पार्शियली भी हो सकते हैं, ठीक है, यानी कि आधे सेल से बाहर और आधे सेल के अंदर। या हो सकता है कि जैसे ये दोनों प्रोटीन आप देख रहे हैं, ये और ये, ये बिल्कुल सेल के अंदर कम्प्लीटली एम्बेडेड है, है ना। और कुछ प्रोटीन्स क्या होते हैं दोस्तों, वो बाहर एम्बेडेड। अब इसमें देखो आप एक्सट्रिंसिक प्रोटीन्स की जो मैं बात कर रहा हूँ उनको पेरीफेरल भी बोलते हैं, ये देख सकते हैं आप, ये पेरीफेरल प्रोटीन्स यहाँ दिखाई दे रहे हैं आपको, ठीक है, ये पेरीफेरल प्रोटीन्स ये एक्सट्रिंसिक कहलाते हैं। इसके अलावा जो आपने इंट्रिंसिक की बात की तो ये देखो इंट्रिंसिक प्रोटीन्स हो गए, ये दोनों ही इंट्रिंसिक प्रोटीन्स हैं। तो आप लोगों को ये चीज़ समझ में आ गई होगी दोस्तों। साथ ही दोस्तों अब मैं थोड़ा एक लार्जर व्यू देख लेता हूँ इसका, है ना। देखो वो तो हमारा टू डी डायग्राम था, ये थ्री डी डायग्राम से आप देखिए कि किस तरीके से पूरी की पूरी लेयर बिछी हुई है, है ना। ये आउटसाइड दे रखा है सेल, सेल का ये बाहर वाला पार्ट है, this is outer side, this is inner side. तो हम देख सकते हैं, देखो ये इतने डिफरेंट प्रोटीन्स आपको जो दिखाई दे रहे हैं ये इंटीग्रल प्रोटीन्स हैं, मल्टीपल ट्रांस मेम्ब्रेन हेलिक्स हैं, ये ये ही ट्रांसफ़र कराती हैं डिफरेंट डिफरेंट सब्सटेंसेस का। अब यहाँ देखो कि ये पेरीफेरल प्रोटीन है जो बाहर है, ये लिंक है लिपिड से डायरेक्टली, स्टेरॉल है ना, कोलेस्ट्रॉल, ये सारे इसमें प्रेजेंट होते हैं, ठीक है। तो इसमें जो मेन चीज़ें मिलती हैं आपको सेल मेम्ब्रेन में, वो कोलेस्ट्रॉल मिल जाएगा आपको, लिपिड्स मिल जाएंगे, ठीक है, इसके अलावा प्रोटीन्स मिल जाएंगे आप लोगों को, ठीक है दोस्तों। तो देखो दोस्त, दोस्तों देखने में ये मॉडल कैसा लग रहा है, जैसे ये ऊपर ऊपर आपको ये ब्लू कलर के दिख रहे हैं, दे ऑल आर प्रोटीन्स, ठीक है। इसके अलावा आप देखो ये तो पोलर हेड्स हैं, सॉरी, है ना, और इसके अंदर ये प्रोटीन्स आपको दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो इन्होंने अपने मॉडल को, सिंगर और निकोलसन ने अपने मॉडल को एक फ्रेज के थ्रू एक्सप्लेन किया। वो फ्रेज क्या था दोस्तों, इन्होंने कहा कि proteins icebergs in the sea of lipids, in the sea of lipids. क्या मतलब है इसका? इन्होंने बोला कि यहाँ प्रोटीन ऐसे हैं जैसे कि आइसबर्ग्स जो होते हैं, यानी बर्फ़ के टुकड़े समुद्र में फ्लोट करते हैं, उसी प्रकार से इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर जो प्रोटीन्स हैं वो फ्लोट कर रहे हैं किसके समुद्र में, लिपिड्स के समुद्र में। बात आ गई आपको समझ में? यानी लिपिड्स एक समुद्र जैसा है जिसमें कि बड़े-बड़े प्रोटीन के टुकड़े वो क्या कर रहे हैं, फ्लोट कर रहे हैं, बिल्कुल वैसे जैसे समुद्र में बर्फ़ के टुकड़े करते हैं। तो इस तरीके से इस फ्रेज के थ्रू इसको एक्सप्लेन किया गया दोस्तों। अब बात कर लेते हैं कि सर इसमें किस तरीके से ट्रांसफ़र होता है, किस तरीके से यहाँ पर जो मेम्ब्रेन है उसके अक्रॉस सब्सटेंसेस की एंट्री या एग्जिट होता है। देखिए ट्रांसपोर्टेशन का दोस्तों यहाँ पर मैनरली होता है, मस्ट एंटर एंड लीव। यहाँ देखिएगा, compound must enter and leave cell in orderly manner for normal functioning of the cell. Similarly, the plasma membrane contain protein that are specifically recognized and carry solute into the, ये वर्ड सुनिए, स्पेसिफिकली रिकॉग्नाइज। स्पेसिफिकली का मतलब है कि जिस सब्सटेंस को ले जाना है दोस्तों, उस पर्टिकुलर सब्सटेंस के लिए स्पेशल प्रोटीन होगा, वो उसी को रिकॉग्नाइज करेगा। ये नहीं कि अगर ए नहीं मिला तो वो बी को ले जाएगा, अगर ए के लिए कोई प्रोटीन है तो वो ए को ही कैरी करेगा। इसी का मतलब है सेलेक्टिवली परमेबल। इसी को हम क्या बोलते हैं, सेलेक्टिवली परमेबल। इसमें और क्या-क्या पर्टिकुलर सब्सटेंसेस हैं वो दोस्तों, जैसे शुगर है, अमीनो एसिड्स हैं, इनऑर्गेनिक आइंस हैं, ये सबके सबके लिए क्या होता है, प्रोटीन्स स्पेसिफिक होते हैं नेचर में, ठीक है। और मैंने आपको बताया कि दो तरह के हैं, एक्सट्रिंसिक और इंट्रिंसिक, ठीक है, दोनों तरह के प्रोटीन्स यहाँ होते हैं। दोस्तों यहाँ अगर मैं मूवमेंट्स की बात करूँ तो एक चीज़ और ध्यान रखिएगा यहाँ पर कि जो ये लेयर है, ठीक है, इस तरीके की लेयर आप जो आप देखते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन की, ठीक है, इस तरीके की लेयर होती है। इसमें आप देख सकते हैं जो पैर हैं ये दोनों एक तरफ रहते हैं और जो हेड वाले पार्ट हैं ये बाहर रहते हैं, ठीक है। तो ये बाई लेयर हो गई, इसके बीच में कहीं प्रोटीन्स मिलते हैं। अभी यही बात हुई हमारी, ठीक है। मान के चलिए ये एक प्रोटीन है, ठीक है, यहाँ एक प्रोटीन लगा हुआ है, यहाँ एक, तो यहाँ पे एंट्री देखिए मैं बताता हूँ कैसे किस तरीके से होती है। जैसे मान के चलो ये ए है, है ना, ये बी है, ये सी है, ये डी है, और ये क्या है, 1 2 3 4। अब इसमें ना किस तरीके से होता है कि जैसे मान के चलिए ये प्रोटीन, ये आपका फॉस्फोलिपिड है, ये क्या करते हैं दोस्तों, ये मूवमेंट शो करते हैं। किस तरीके का मूवमेंट, कि मान के चलिए ये वाली लेयर इधर आ गई, तो जो हमारा सीक्वेंस था वो क्या हो गया, ए बी डी सी, है ना, ये इधर आ गई और सी वाला पार्ट इधर आ गया, तो इन्होंने अपनी जगह कन्वर्ट कर ली, चेंज कर ली। तो ये क्या कर सकते हैं दोस्तों, ये एक जगह से दूसरी जगह मूव कर सकते हैं। और इसी वजह से इस मॉडल में यह एक्सप्लेन किया गया कि दोनों तरीके का मूवमेंट है। एक होता है flip flop movement, flip flop का मतलब होता है कि अपनी रो को ही चेंज कर देता है, यानी कि ये यहाँ से आ जाता है यहाँ पर और ये चला जाएगा यहाँ। इस तरीके के मूवमेंट फ्लिप फ्लॉप कहलाते हैं। और जब ये खाली अपनी जगह चेंज कर रहे हैं, जैसे 4 3 की जगह आ गया, 3 4 की, तो इसको हम ट्रांजिशनल मूवमेंट बोलते हैं। तो दोनों ही तरह के मूवमेंट यहाँ पर देखने को मिलते हैं इस प्लाज्मा मेम्ब्रेन के अंदर, ठीक है। और इसीलिए दोस्तों ये कैसी कहलाती है, डायनामिक इन नेचर। कैसी कहलाती है, डायनामिक नेचर। डायनामिक का मतलब समझ रहे हैं, फ्लेक्सिबल है नेचर में, यानी मूवमेंट होता रहता है एक जगह से दूसरी जगह लिपिड्स वगैरह का, इस तरीके से ये मूवमेंट करती रहती है, रिजिड नहीं है, ठीक है, ध्यान रखिएगा प्लाज्मा मेम्ब्रेन रिजिड नहीं है। कैसी है नेचर में, डायनामिक है नेचर में। ये भी क्वेश्चन पूछ लिया जाता है कई बार।
दो सब तरह के सब्सटेंसेस को क्या करती है, ट्रांसपोर्ट करती है। दोस्तों ये है, एक है हमारा बायोमोलिक्यूल से माइक्रो है, ठीक है, और एक बायोमोलिक्यूल्स हमारे मैक्रो हैं। तो मैक्रो मॉलिक्यूल्स और माइक्रो मॉलिक्यूल्स, ठीक है, इनको ये क्या करती है, ट्रांसपोर्ट करती है। दोस्तों माइक्रो मॉलिक्यूल्स जो होते हैं ये रिलेटिवली स्मॉलर साइज़ के होते हैं, राइट, लो मॉलिक्यूलर वेट होता है इनका क्योंकि साइज़ बहुत स्मॉल है। इसके साथ ही ये मोनोमर की फॉर्म में होते हैं ज़्यादातर और ये आपस में लिंक होकर के पॉलीमर बना लेते हैं। तो ये माइक्रो मॉलिक्यूल्स होते हैं जिनका मॉलिक्यूलर वेट लो होता है और कंपेरेटिवली साइज़ में छोटे होते हैं। ये साइज़ में बड़े होते हैं, मॉलिक्यूलर वेट इनका हाई होता है, ठीक है। एक्टिव और पैसिव ट्रांसपोर्ट के थ्रू मेम्ब्रेन में ट्रांसफ़र होता है। देखिए कैसे ट्रांसपोर्ट वो ट्रांसपोर्ट है जहाँ एनर्जी की रिक्वायरमेंट आपको नहीं है, no energy is required here, कोई एनर्जी की नीड दोस्तों यहाँ पर नहीं होती, ठीक है। क्यों नहीं है एनर्जी की requirement? Because there is concentration gradient. क्या है? कंसंट्रेशन ग्रेडियंट है यहाँ पर। आप कहेंगे सर ये क्या है? देखो मैं इसे एक एग्जांपल के थ्रू समझाता हूँ आप लोगों को। सपोज करिए आप लोगों के घर पर सभी के ऊपर टैप्स रखी, टंकियाँ रखी होंगी, है ना, पानी की टंकियाँ। आप जब नीचे टैप ऑन करते हैं तो पानी ऑटोमेटिकली ऊपर से नीचे आ जाता है, क्योंकि वहाँ ग्रेविटी, ग्रेविटेशनल फोर्स है, उसकी वजह से क्या है, वो पानी सीधे ऊपर से कहाँ आ रहा है, नीचे आ रहा है, यानी हायर पोटेंशियल से कहाँ आ रहा है, लोअर पोटेंशियल की तरफ, ठीक है। लेकिन अगर वही मैं आपको अपोजिट करने को बोलूँ कि नीचे से अगर ऊपर पानी भेजना है आप लोगों को, ठीक है, तो आपको कोई ना कोई फोर्स वहाँ लगानी पड़ेगी। आप मोटर लगाएंगे तब वो पानी ऊपर चढ़ेगा, ठीक है। जब वो टंकी खाली हो जाएगी तो पानी जब ऊपर भरेंगे तो कैसे भरेंगे, या तो मोटर ऑन करेंगे या बाल्टियों से खींच करके पानी भरेंगे। आपको कोई ना कोई फोर्स लगानी पड़ेगी क्योंकि ग्रेविटी के अगेंस्ट आपको कुछ चाहिए ऐसा, ठीक है। तो ऐसे ट्रांसपोर्ट को हम बोलते हैं एक्टिव ट्रांसपोर्ट। तो यहाँ एनर्जी की रिक्वायरमेंट होगी दोस्तों, ठीक है। एनर्जी की रिक्वायरमेंट किस में मिलती है आपको? एक्टिव ट्रांसपोर्ट में मिलती है, ठीक है। तो आप समझिए इस चीज़ को कि पैसिव ट्रांसपोर्ट में एनर्जी की रिक्वायरमेंट क्यों नहीं है, क्योंकि हायर से लोअर जा रही है। डिफ्यूज़न जैसे एग्जांपल दे रखा है। अब डिफ्यूज़न क्या होता है? हायर कंसंट्रेशन से सब्सटेंस का लोअर कंसंट्रेशन की तरफ मूव करना, ये डिफ्यूज़न कहलाता है। और सबसे हायर गैसेस में मिलता है। आप एक रूम में खड़े हैं बड़े से, ऐसे समझिए आपने स्प्रे किया एक परफ्यूम, तो धीरे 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 वो परफ्यूम पूरे के पूरे आपके रूम में फैल जाएगा, ठीक है। क्योंकि जहाँ हायर कंसंट्रेशन से वो किसकी, जैसे मान के चलिए ये रूम है, आपने यहाँ स्प्रे किया तो धीरे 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 पूरे रूम में ऐसे इवनली डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा। और कब तक डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा? जब तक कि सब जगह ये इक्वली फैल नहीं जाता, ठीक है। ऐसे ही यहाँ पे एक टेम्परेचर का भी एग्जांपल ले सकते हैं, यहाँ 100 डिग्री टेम्परेचर है, यहाँ ज़ीरो है, तो ये दोनों, ये 100 से किधर ज़ीरो की तरफ जाएगा और कब तक जाता रहेगा? जब तक दोनों का 50-50 टेम्परेचर नहीं हो जाता है या नहीं। तो इसी तरीके से पैसिव ट्रांसपोर्ट में एनर्जी की रिक्वायरमेंट इसीलिए नहीं होती क्योंकि यहाँ कंसंट्रेशन ग्रेडियंट मौजूद रहता है। ये सेल मेम्ब्रेन है, ठीक है, ये इनर पार्ट है, ये आउटर पार्ट है। आउटर से कोई चीज़ इन आ रही है, यहाँ ज़्यादा है तभी आ पाएगी, यहाँ बहुत सारी है अगर वो चीज़ और यहाँ बिल्कुल नहीं है, वो तभी चीज़ एंट्री कर पाएगी। अगर यहाँ पर वो चीज़ ज़्यादा हुई इनसाइड तो ये नहीं आएगी। और ये कब तक जाती रहेगी अंदर, जब तक कि अंदर और बाहर इस चीज़ का जो वॉल्यूम है या इस चीज़ का जो रेशियो है वो बराबर नहीं हो जाता, यानी जितनी बाहर है उतनी अंदर है, तो ये अपने आप ही क्या हो जाएगा, स्टॉप हो जाएगा। स्टॉप तो नहीं होता, उसमें क्या होता है कि जितने मॉलिक्यूल्स बाहर आते हैं उतने ही अंदर चले जाते हैं, तो वो कंसंट्रेशन मेंटेन रहता है। तो ये आपका पैसिव ट्रांसपोर्ट कहलाता है। एक्टिव ट्रांसपोर्ट का मतलब है दोस्तों जहाँ एनर्जी की रिक्वायरमेंट होती है, अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होता है, क्योंकि यहाँ पर स्पेशल प्रोटीन होते हैं और यहाँ एनर्जी की रिक्वायरमेंट इसीलिए होती है, अगेंस्ट कंसंट्रेशन ग्रेडियंट होता है। ये चीज़ आप ध्यान रखेंगे दोस्तों, ठीक है। इसके अलावा देखो एक्टिव मेम्ब्रेन, यहाँ भी एक्टिव ट्रांसपोर्ट होगा, वहाँ मेम्ब्रेन ज़रूर होगी, ठीक है, मेम्ब्रेन ऑलवेज बी देयर, ठीक है, मेम्ब्रेन के थ्रू ही होगा ये वाला काम। पैसिव में मेम्ब्रेन हो भी सकती है और नहीं भी हो सकती दोस्तों। चलिए फाइनली ये कुछ ट्रांसपोर्ट है मेम्ब्रेन के, वो आप देख लीजिए किस तरीके से हैं। लिपिड्स जो हैं वो सॉल्यूबल हैं, pass through the plasma membrane easily हो जाती हैं by dissolving in lipid bilayer. Small molecules जो होते हैं प्लाज्मा मेम्ब्रेन के थ्रू वो पोर्स से जाते हैं, पोर्स जो है पॉजिटिवली चार्ज होते हैं और अलाउ करते हैं कैटाइंस, सॉरी एनाइंस और न्यूट्रल मॉलिक्यूल्स को, जिससे वो इजीली पास हो जाएं, मोर देन कैटाइंस रीडली, है ना, एनाइंस ज़्यादा इजीली पास हो जाते हैं। इसके अलावा larger polar substances like glucose है या अमीनो एसिड्स है, ठीक है, ये कुछ कैरियर मॉलिक्यूल्स होते हैं उनकी हेल्प से अंदर जाते हैं। ये कैरियर मॉलिक्यूल्स और कुछ नहीं, एक्चुअल में प्रोटीन्स ही होते हैं, ठीक है। तो दोस्तों ये रही हमारी बात प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में, आपको क्या चीज़ याद रखनी है दोस्तों मैं समराइज़ कर देता हूँ फिर फाइनली इसको। देखिए प्लाज्मा मेम्ब्रेन के बारे में जो चीज़ें याद रखनी है वो ये कि यहाँ लिपिड बायलेयर होती है और प्रोटीन्स होते हैं, ठीक है, फॉस्फोलिपिड की लेयर होती है, प्रोटीन्स होते हैं, प्रोटीन्स चैनल प्रोवाइड करते हैं सब्सटेंसेस की एंट्री के लिए और एग्जिट के लिए, सेलेक्टिवली परमेबल होती है, डायनेमिक नेचर की होती है, ठीक है। किसने दी? सिंगर और निकोलसन ने दिया इसका फ्लूइड मोज़ेक मॉडल, ठीक है। यूनिट मॉडल रॉबर्टसन ने दिया हुआ है। इसके अलावा जो सैंडविच मॉडल है वो डैनियल डेवसन ने दिया हुआ है। ये चीज़ें आपको ध्यान रखनी है दोस्तों। तो ये प्लाज्मा मेम्ब्रेन का पार्ट खत्म हुआ, सेल वॉल लेकर के आएंगे अगले वीडियो में। और बाकी टेलीग्राम ग्रुप पे आप जुड़ जाइए, क्योंकि वहाँ रोज़ क्विज़ वगैरह मैं पूछ रहा हूँ, वहाँ सारा मटेरियल जो है इससे रिलेटेड पीडीएफ हैं, क्विज़ वगैरह हैं, वो आपको मिल जाएंगी। आप जल्दी से हमारा Telegram Channel ज्वाइन करिए, डिस्क्रिप्शन में उसका लिंक है दोस्तों। बाकी वीडियोस आपको पसंद आ रही है तो आप उसको लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, और जो टॉपिक आपको नहीं समझ में आया कमेंट करिए। Thank you so much for loving the video.